दोस्तों आज आप जानोगे Serious exam से जुड़ी कुछ बातों के बारे में से इसमें रहता रहता है किया सिसके बारे में फूल डीटेल में आप इस वीडियो में जाने वाले हो तो आज आपको इस वीडियो की जरीए सही guidance मिलेगी और आप कहोगे कि अगर कोई भी career से later कोई भी doubt हो तो उसका जवाब आपको सिर्फ हमारे चैनल पे देखने को मिलेगा तो वीडियो को start करने से पहले हमारे चैनल को subscribe नहीं किया में Indian Army, Indian Navy और Indian Air Force में जाने का मौका मिलता है CDS का exam clear करने के बाद आपको इन 3 department में से किसी एक department में जाने का एक सुनरा अफसर मिलता है और CDS का exam UPSC के जरी हर साल 2 time connect कर जाता है जिसमें इसकी जो notification आती है CDS exam की वो March to April और 7 में November to December की टाइम ये जारी होता है तो आपको इस time में आपको CDS exam की notification आपको देखने को मिल सकती है और इस exam में आपको return test और interview होता है जिसके बद आपको इन 3 wing में से यानि कि इन 3 department में से किसी एक में service करने का एक मौका मिलता है अभी हम बात कर लेते कुछ इसके LGBT के बारे में के लिए 19-24 साल Indian Navy Academy के लिए 19-24 साल और Officers Training Academy के लिए 19-25 साल तक एज करेटी लिए रखा गया है अगर मैं यहाँ पर education की बात करो तो यहाँ पर Indian military वालों के लिए ग्रेश्व की डिगरी रखे गई है और Indian Navy वालों के लिए engineering की डिगरी रखे गई है और Indian Air Force ग्रेश्व की डिगरी रखे गई है इसाथ में 12 में आपका PCM सब्जेक्ट होना बहुँ ज़्यदा जुरूरी है अगर मैं Officer Training के बात करो तो यहाँ पर आपका किसी भी फिल्ड से ग्रेश्व की डिगरी होना बहुँ ज़्यदा जुरूरी है अब यह हम बात करते हैं को इसकी heights के बारे में अगर आप Indian Navy और Indian Army में जोईन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपकी height 157.2 cm होनी चाहिए और Indian Air Force के लिए 162.5 cm होनी चाहिए और इन तीनों forces को जोईन करने लिए आपका यहाँ पर unmarried होना बहुँ ज़्यदा जरूरी है और CDS exam को clear करने के लिए यहाँ पर टू स्टेटी से गुजरना पड़ेगा फर्स्ट इस रिटन टेस्स, सेकंड इस इंटर्वियो अब बारी है exam से लिए बसकी exam के लिए कैसी होनी चाहिए planning CDS के exam में 3 steps होते हैं फर्स्ट इस English, Math, General Knowledge और इसके साथ आपको current affair पर भी नज़र रखनी है और अगर मैं English के exam की बात करो तो यहाँ पर आपका grammar, vocabulary, clause test, paragraph, antonym, synonym से related question पूछे जाते हैं और math में अगर मैं question की बात करो तो यहाँ पर आपका algebra, vector algebra, trigonometry, dimension geometry, statistics, calculus, probability से related question पूछे जाते हैं और अगर मैं यहाँ पर general knowledge की बात करो तो यहाँ पर आपका physics, chemistry, science, social science और current affairs से related question पूछे जाते हैं और interview में current affairs की knowledge और confidence को देखा जाता है इसके साथ candidates में mentally और physically strong देखा जाता है अगर आप में भी officer जैसी quality है और officer बन कर देश की सेवा कर सकते हो तो आपके लिए एक बहतर अफसर है और आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि यह interview SSB के जरिए conduct करा जाता है आम तोर पर SSB interview 5 days तक चलता है जिसमें screening test और psychological test लिया जाता है दोस्तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही हमें पूरी उमीद है कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और आपके लिए helpful भी होगी ऐसी interesting और career related जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब करना और इस bell icon के लिए करना बिल्कुर भी न भूले अगर आपके किसी फ्रेंड को इस फिल्म में करीव न आना है तो आपको यह वीडियो उन्हें जरूर शेयर करें तब तक के लिए आप हमें अपने सवाल बेशते रहें इस वीडियो गर बस इतना ही धन्यवाद